IPL 2021 का आगाज होने वाला है और जो पहला मुकाबला होने वाला है वो हो रहा है डिफेंडिंग चैंपियंस Mumbai Indians और आरसीबी के साथ। दोनों के बीच भिड़ंत होने वाली है दुबई में। दोनों पिछली बार मिले थे मनोज सर, और अब जो है ये पहला मुकाबला अब भारत में हो रहा है। पिछले साल कोरोना की वजह से बाहर दुबई में करना पड़ा, इस बार यहाँ पर हो रहा है। आ, बहुत सारी आशाएं, बहुत सारी उम्मीदें खासकर <laughs> Mumbai Indians के कप्तान की रहेगी, आ, क्योंकि बैक टू बैक जो है वो कोशिश करेंगे कि दो बार वो जीत चुके हैं आईपीएल की trophy, चाहेंगे कि इस बार भी आईपीएल की trophy उन्हीं के पास रहे, किसी और को ना देनी पड़े।
लगातार तीसरी बार और कुल मिलाकर छठी बार, तो अपने आप में सुनकर ही चौंकाने वाला ही आंकड़ा लगता है।
बिल्कुल।
और ये विराट वर्सेस रोहित, जब ये जंग होती है ना, दोनों आमने सामने होते हैं तो मजा चौगुना हो जाता है।
बिल्कुल।
और इस बार किसके हिस्से में जाएगा मामला, ये भी देखना बहुत दिलचस्प हुआ, क्योंकि खासकर ये देखते हुए कि जो बैटिंग है ना, यही बहुत बड़ा अंतर पैदा करेगी।
हाँ।
क्योंकि अगर बॉलिंग के मोर्चे पर हम अलग अलग इसका आकलन जरूर करेंगे, पहले बैटिंग का करते हैं।
बिल्कुल।
अगर देखो वहां तो जैसे नंबर सात तक, एक से सात तक जो है इनका अगर बैटिंग ऑर्डर भी देखेंगे बड़ा जबरदस्त है, और उनका औसत भी देखेंगे तो वो भी 145 के आसपास है स्ट्राइक रेट।
बिल्कुल।
स्ट्राइक रेट में औसत अगर देखेंगे पहले सात बल्लेबाजों का है।
हाँ, स्ट्राइक रेट बिल्कुल।
और आठवें नंबर का बल्लेबाज वो भी बुरा नहीं है, नाथन कुल्टर नाइल।
बिल्कुल।
नौवें नंबर पर पीयूष चावला अब आ गए हैं टीम में, जो छक्का मारकर मैच जिताने की कुव्वत रखते हैं, वो भी उनमें बहुत दमदार है।
बिल्कुल। तो मुंबई की टीम ओवरऑल अगर बल्लेबाजी की बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है।
और मेरे ख्याल से काफी स्ट्रांग है, काफी स्ट्रांग है
वहीं आरसीबी इसके पीछे, आरसीबी भी कोई पीछे नहीं है। आपके पास यहाँ पर virat kohli है, अजहरुद्दीन है जो अब टीम में आए हैं, और अब हम जिस तरीके से पहले भी बात कर रहे थे कि भाई उनको ओपनिंग की चांस मिल सकते हैं, सैयद मुश्ताक अली trophy में उनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है।
उभरते हुए
वहीं आपके पास डिविलियर्स हैं, मिस्टर 360, मतलब ग्राउंड का ऐसा कोई कोना नहीं है जहां उनके पास शॉट ना हो जो मार के वो छक्के चौके मार सके।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर। फिन एलन है न्यूजीलैंड वाले, जिन्होंने क्या पार्टनरशिप की थी अभी पिछले दिनों जो बांग्लादेश के खिलाफ ही सही मैच, लेकिन कहते हैं ना गप्टिल के साथ एक नया उभरता हुआ खिलाड़ी जो तीसरा ही टी ट्वेंटी मैच खेल रहा है, और वो हाँ वो 80 प्लस की पार्टनरशिप करते 85, वो भी साढ़े चार ओवर में, तो वो तो अद्भुत लगता है, है ना?
फिन एलन है, बिल्कुल। तो बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत ही। तो और मतलब और ग्लेन मैक्सवेल अब इस बारी आरसीबी की टीम में है, देखना होगा भी।
इतना इतना गंभीर होकर क्यों बता रहे हो आप?
<laughs>
<laughs> शायद इसलिए ना कि 2016 के बाद वो बंदा बिल्कुल बल्ला उससे रूठा ही हुआ है ना।
हाँ बिल्कुल रूठा हुआ है। मतलब अगर हम बात करें उनके बल्ले से सिर्फ 61 मैचेस अगर आईपीएल की बात करें सिर्फ दो ही हाफ सेंचुरीज निकली है।
इतना पैसा लगा दिया भैया, हिंदुस्तान में इतने सारे प्लेयर थे भाई, उस, उस पर एक चौथाई पैसा ही लगा देते तो शायद वो ज्यादा उपयोगी साबित होता।
बिल्कुल।
अब ये तो 20 लाख वाला प्लेयर देखना, अजहरुद्दीन, अगर इसको मौका मिला, ये वो तूफानी बारी खेलने वाला है जो विजय हजारे trophy में इसने सेकंड फास्टेस्ट सेंचुरी लगाई थी।
हाँ। बिल्कुल।
बॉलिंग की बात करें, फास्ट बॉलिंग की,
बिल्कुल फास्ट बॉलिंग की अगर हम Mumbai Indians की बात करें तो यहाँ पर उनके पास चांसेस बहुत अच्छे हैं। आपके पास अगर मैं बात करूं हार्दिक पांड्या थोड़े से मीडियम पेसर हैं, लेकिन एक आप उनको एज अ बैकअप जो है गेंदबाज वहां पे डेफिनेटली यूज कर सकते हैं। उसके अलावा मुंबई के पास जसप्रीत बुमराह है, ट्रेंट बोल्ट है और नेथन कूल्टर नाइल हैं। तो ये तीन जो टॉप नॉच गेंदबाज हैं वही आपके इतने धमाकेदार गेंदबाज है, मुझे लगता नहीं कि और किसी गेंदबाजी की ज़रूरत पड़ने।
और कितनी स्ट्रेटेजी के साथ चली है मुंबई की टीम, ये देखिए कि पैटिंसन और ट्रेंट बोल्ट की जोड़ी पिछली बार कहर बरपा रही थी।
बिल्कुल।
मेरे ख्याल से अगर आप पावर प्ले के गेंदबाज देखेंगे ना तो शायद ये बेस्ट जोड़ी थी जिसने विकेट भी चटकाए हैं और रन भी रोके हैं, लेकिन उसके बावजूद पैटिंसन को टाटा बाय बाय कर दिया, इसलिए कि ट्रेंट बोल्ट पर बहुत ज़्यादा भरोसा था और टीम का कॉम्बिनेशन जो है वो गड़बड़ाए ना, क्योंकि क्विंटन डिकॉक को भी खेलना है, नाथन कुल्टर-नाइल पिछले लोअर ऑर्डर में आकर हिटिंग करते हैं, उनको भी रखना है, पोलार्ड को भी रखना है, है ना, और अभी तो क्रिस लिन बाहर बैठे हुए हैं, ट्रेंट बोल्ट खेलेंगे ही खेलेंगे, तो इसलिए पांचवें प्लेयर की कोई जगह बनती नहीं है विदेशी खिलाड़ी की, इसलिए उन्होंने बड़ी सूझबूझ का परिचय देते हुए उनको बाहर रखा है, है ना।
बिल्कुल। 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 और वहीं अगर हम आरसीबी के तेज गेंदबाजों की बात करें तो वहाँ पर थोड़ा सा जो है लैकलस्टर है उनका आरसीबी का जो अगर हम खेमा बोले, आपके पास मोहम्मद सिराज हैं, आपके पास काइल जेमिसन है, जिस तरीके से हम बात कर रहे थे, पिटाई उनकी बहुत हुई है।
बहुत बहुत पिटाई ऑस्ट्रेलिया वालों ने तो बहुत मारा है उसको, बहुत, मतलब ये समझो चार ओवर में जो है ना उनको चार चार ओवर के जो चार मैच थे, पंद्रह ओवर उन्होंने कुल मिलाकर किए, डेढ़ सौ से ज्यादा रन खर्च, खर्च कर दिए, तो इतना पैसा उस पर खर्च किया।
हाँ। बिल्कुल।
इंडियन सब कॉन्टिनेंट में खेलने का कोई तजुर्बा नहीं है उस खिलाड़ी के पास, तो आपके पास ले देकर जो है ना बॉलर की बहुत ही मैं समझता हूँ दिक्कतें आने वाली हैं आरसीबी को, खासकर फास्ट बॉलिंग में।
बिल्कुल। और बिल्कुल, और आपके पास नवदीप सैनी भी है, लेकिन उनके पास इतना मतलब वैरायटी नहीं है।
वैरायटी नहीं है इतनी ज्यादा, खाली पेस से काम नहीं चलता, आप जरा से दिशा दीजिए,
थोड़ा आप कटर दीजिए, आप कुछ स्विंग्स तो करवाइए, कुछ तो करिए, आप बिल्कुल सीधी गेंद।
बिल्कुल स्विंग थोड़ी बहुत करवा लेते हैं, लेकिन कटर वटर में थोड़ा सा हाथ तंग है उनका, मतलब मुझे लगता है उतना तेज वैसा कटर उतनी इफेक्टिव नहीं होती जैसे शार्दुल ठाकुर करते हैं, है ना।
बिल्कुल।
बेशक उनमें कई तरह के लिमिटेशंस हैं, लेकिन उसके बावजूद वो बंदा विकेट टेकिंग बॉलर है। हालांकि इस टीम का नहीं है, इन दोनों टीमों से ताल्लुक नहीं रखता वो, चेन्नई सुपर किंग्स का है।
हाँ, और बाहर की टीम का है। बिल्कुल।
लेकिन अगर स्पिन बॉलिंग देखें तो आरसीबी यहाँ थोड़ा सा एज है उनका, जहां वाशिंगटन सुंदर भी हैं, यूजी चहल भी हैं, और शादी करवाकर अभी एडम जैम्पा भी लौट रहे हैं, वो भी नए तरोताजा होकर आएंगे यहाँ पर टीम में, तो चौगना मजा आ जाएगा।
बिल्कुल। अच्छा। बिल्कुल।
और उधर राहुल चाहर है, लेकिन पीयूष चावला के आने से थोड़ी बैलेंस हो गई है मुंबई टीम।
थोड़ी बैलेंस हो गई है वहां पे, क्योंकि मेरे ख्याल से मुंबई इंडियंस का सिर्फ स्पिन अटैक जो है वो थोड़ा सा थोड़ा ढीला था।
जी,
कृणाल पांड्या अभी पिटाई खाकर आ रहे हैं।
क्योंकि कृणाल पांड्या पिटाई बहुत पिटाई हुई है जी, वो तो मैं समझता हूँ जॉनी बेयरस्टो ने जो उनको मारा है ना, तो वो तो रात भर मतलब सोए नहीं होंगे और उसका मनोबल पर बड़ा असर पड़ता है। अगर आप कंसिस्टेंटली परफॉर्म नहीं कर पाते ना, या कोई बहुत ज़्यादा मार पड़ती है, या तो आप उससे बहुत जल्दी उबर जाएं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जब आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आईपीएल जैसे आयोजन में आते हैं ना, तो बड़ा फर्क पड़ता है और आप एक, एक अलग ही तरह के बल्लेबाज या अलग ही तरह के गेंदबाज साबित होते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। और अगर बात करें चिदम्बरम स्टेडियम की, तो पिच जो है हमने देखा इंग्लैंड के खिलाफ इंडिया इंग्लैंड का यहाँ पे टेस्ट मैच भी हुआ था, काफी कंट्रोवर्सी भी हुई थी पिच को लेकर कि बहुत ही स्लो पिच है, और हमने देखा कि स्पिनर्स के लिए बहुत अच्छी है। तो मेरे ख्याल से वॉशिंगटन सुंदर, यूजी चहल जो हम बात कर रहे हैं, जो स्पिन अटैक आरसीबी का है, वहां पे ये जो है ये दोनों गेंदबाज जो है थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं मुंबई इंडियंस के लिए।
थोड़ी सी गेंद रुक कर भी आती है, वाशिंगटन सुंदर को काफी मदद मिल सकती है यहाँ पर।
हाँ।
युजी चहल ठीक है, पीछे पिटे भी हैं थोड़े से, और वाशिंगटन सुंदर भी की भी पिटाई हुई है। चार ओवर में बावन रन, मैंने तो इस बहुत ही जिसे कहते हैं डिफेंसिव बॉलिंग करते हुए उन्हें देखा है, उतने अटैकिंग बॉलर वो नहीं है, और शायद इसी वजह से वो रनों पर अंकुश लगाते हैं, जिससे बल्लेबाज अपना विकेट देने के लिए मजबूर हो जाता है।
हाँ। मजबूर हो जाता है, बिल्कुल।
तो ये एक थोड़ा सा फर्क है दोनों टीमों में। पीयूष चावला का अनुभव कहीं इन पर भारी ना पड़ जाए, तो मुझे लगता है ये भी एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है, दोनों में से दोनों टीमों का बैलेंस डिसबैलेंस बिगाड़ सकता है स्पिन बॉलिंग अटैक।
हाँ। बिल्कुल। और अगर तेज गेंदबाजों की बात करें तो यहाँ पे आप पेस
वहां तो मुंबई का मुकाबला नहीं है, वहां तो आरसीबी जो जैसे कहते हैं ना बिल्कुल हाशिए पे है।
बिल्कुल।
मुझे नहीं लगता कि वो आपके ट्रेंट बोल्ट का या जसप्रीत बुमराह का या फिर आपके जेमिसन तो मैं नहीं कहूंगा, रिचर्डसन, उनका कोई सामना कर पाएंगे, मुझे तो थोड़ा सा डाउट लगता है।
वीत बुमराह का, रिचर्डसन का, बिल्कुल। क्या लगता है मैच किस तरफ ज्यादा पलड़ा भारी है?
मुंबई यहाँ, मतलब यहाँ का मतलब इतना भारी, और आरसीबी यहाँ।
आरसीबी वहां।
अगर आरसीबी कुछ करिश्मा कर दे तो मुझे, मुझे बड़ी खुशी होगी, लेकिन पलड़ा अगर कागजों पे देखेंगे तो मुंबई का बहुत ऊपर है, सेवेंटी थर्टी। आप क्या कितना वो देंगे?
मैं मैं भी वही दूंगा सेवेंटी थर्टी मुंबई ज्यादा इस मुझे इस इस मामले में मुंबई थोड़ी ज्यादा है।
लेकिन हमें खुशी होगी आरसीबी जीते तो।
हाँ। आरसीबी जीते तो डेफिनेटली डिफेंडिंग चैंपियंस को हरा के जो तो पिछले बार की जो थोड़ी सी टीस होगी कि virat kohli की थोड़ी कम होगी। आपको क्या लगता है पहले मुकाबले में IPL 2021 के कौन रहेगा विजेता, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।